एक पर्सनल सवाल आपसे करना चाहूँगा। सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि GSM Rakesh आपके YouTube चैनल में कितना कमाते हैं चैनल से। ये इसलिए क्योंकि लोगों जो YouTube पर जाना दोस्तों आज मेरे साथ एक यूट्यूबर हैं और एक बड़े सख्त एक मोबाइल टेक्नीशियन, इनको आप जानते होंगे, GSM Rakesh.
चैनल और चाहते हैं।
GSM Rakesh sir मेरे साथ हैं, जबलपुर आए हुए हैं।
तो इसलिए थोड़ी
और आपके घर में कौन कौन है सर?
अ, मेरे घर में मैं हूँ, मेरा शादी भी हो चुका है, बच्चे भी हैं, मम्मी पापा भी हैं।
क्या नाम है उनके बच्चों के?
अ, एक चैनल भी बना रखा अपने लड़की के नाम से, काफ़ी ज़्यादा लंबा पड़ा और बहुत सारे लोग इसी रीज़न से नहीं आते हैं कि बहुत ज़्यादा लंबा है।
मेरे पास से उस पर मैं
बट यहाँ पर जैसे ही मैं इंस्टीट्यूट गया और <laughs> की जो एनर्जी देखी, पढ़ाने का तरीका देखा, उसमें मेरे लिए खुद महसूस हुआ कि ज़्यादा दूर नहीं है। यहाँ पर काफ़ी अच्छा लगा मेरे लिए इंस्टीट्यूट। और कुछ लोग ये बोलते हैं कि निगेटिव कमेंट करते हैं कि फ्रॉड है, ये है। भाई आ, आप ये बोलेंगे कि पैसे के लिए आए, भाई ये वीडियो कोई पैसे के लिए नहीं है, बट यहाँ पर रियलिटी के लिए जो चैनल पर निगेटिव कमेंट होते हैं या फिर उसको फ्रॉड बताया जाता है, उसके यहाँ पर हकीकत जानने के लिए हम यहाँ पर आए थे। यहाँ पर आया तो कुछ ऐसे भी ट्रिक मेरे लिए मिली थी जो कि मेरे लिए खुद नहीं पता था और YouTube पर भी नहीं है।
बिल्कुल आपने नहीं है,
उसकी जो फॉल्ट फाइंडिंग बताई थी, जो रीडिंग बताई थी डीसी पावर सप्लाई में, तो <laughs> वो मेरे लिए बहुत अच्छा लगा, जो कि मेरे लिए भी
बिल्कुल। तो वो कैसा लगा आपको? आगे कभी वीडियो में अगर ये करेंगे तो जिक्र करेंगे हमारा इसका?
<laughs> बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे कि ये ट्रिक हमने AsiaTelecom से सीखी।
बिल्कुल करेंगे।
या अब ये बोल रहे होंगे कि भाई पैसे के लिए, भाई पैसे के लिए नहीं, ये फर्स्ट वीडियो है मेरा इंस्टीट्यूट के लिए पैसे।
भैया पैसे लिए हैं, चलो नहीं पैसे लिए हैं, देखो कहने वाले को रोक नहीं सकते आप, जो है बोलने दो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता।
<laughs> जी
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जो।
माय YouTube फैमिली, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम है Devratn Agrawal, आप देख रहे हैं Devratn Agrawal ऑफिशियल चैनल। और दोस्तों आज मेरे साथ एक यूट्यूबर हैं और एक बड़े सख्त एक मोबाइल टेक्नीशियन, इनको आप जानते होंगे, GSM Rakesh. GSM Rakesh sir मेरे साथ हैं, जबलपुर आए हुए हैं और सर ने हमारे लिए एक चैनल पे वीडियो भी बनाया हुआ है। आइए सर से मिलते हैं, सर के बारे में जानते हैं और पूछते हैं कि कैसे उन्होंने अपनी जर्नी आपने चालू की। हो सकता है कि सर से मोटिवेट होके आप भी अपनी लाइफ में कुछ कर जाएं और आगे बढ़ जाएं। सो, मेरे साथ में GSM Rakesh, thank you very much sir यहाँ आने के लिए। पहली बार आए हो इतनी दूर?
जी हाँ, मैं फर्स्ट टाइम आया हूँ इतनी दूर। उसका रीज़न यही है कि मेरे पास से काफ़ी ज़्यादा लंबा पड़ा और बहुत सारे लोग इसी रीज़न से नहीं आते हैं कि बहुत ज़्यादा लंबा है। बट यहाँ पर जैसे ही मैं इंस्टीट्यूट गया और <laughs> की जो एनर्जी देखी, पढ़ाने का तरीका देखा, उसमें मेरे लिए खुद महसूस हुआ कि ज़्यादा दूर नहीं है, <laughs> बिल्कुल भी नहीं है।
बिल्कुल नहीं है। जी
तो यहाँ पर मैं अभी आया हूँ जबलपुर और कुछ सवाल भी हैं यहाँ पर, कुछ लोग कमेंट करते हैं निगेटिव, उसका यहाँ पर देखने आए क्या रियलिटी है और अपने चैनल पर भी उसका डालेंगे।
जी
थोड़ा एक प्रॉब्लम हुआ था, प्रॉब्लम ये कि यहाँ पर जो बैच है वो कंप्लीट नहीं हुआ, नहीं तो पूरी हकीकत दिखाते, क्योंकि मेरे लिए हार्डवेयर की जो भी नॉलेज है उसकी मैं यहाँ पर क्वेश्चन करके जो स्टूडेंट हैं उनसे रिव्यू लेता हूँ, उनका इंटरव्यू लेता। आपने यूट्यूब पर वीडियो देखा होगा रिव्यू का, बट वो वीडियो में कुछ लोग बोलते हैं कि कैमरे की नज़र में हर कोई बोल देता कि मैं ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ, मगर उसकी हकीकत जानने के लिए यहाँ पर आए थे। बट क्लास है वो अभी स्टार्ट ही हुई थी, दस बारह दिन का हुआ, पर जितना भी हुआ उसमें मैंने क्वेश्चन भी कुछ किए पूछे थे, बट वो सारे पॉजिटिव बताए थे। हाँ, थोड़ा बहुत रह गया था, वो ये रह गया था उस सेक्शन पर अभी पढ़ाया नहीं गया था, तो थोड़ा सा ये हुआ। बाकी का यहाँ पर काफ़ी अच्छा लगा मेरे लिए इंस्टीट्यूट। और कुछ लोग ये बोलते हैं कि निगेटिव कमेंट करते हैं कि फ्रॉड है, ये है। भाई आ, आप ये बोलेंगे कि पैसे के लिए आए, भाई ये वीडियो कोई पैसे के लिए नहीं है, बट यहाँ पर रियलिटी के लिए जो चैनल पर निगेटिव कमेंट होते हैं या फिर उसको फ्रॉड बताया जाता है, उसके यहाँ पर हकीकत जानने के लिए हम यहाँ पर आए थे।
बिल्कुल, आपने आए इतनी दूर से। मुझे अपने बारे में बताइए कि आपका एक यूट्यूब चैनल है, कि उसका नाम क्या है?
जी, मेरा GSM Rakesh, आ, उसमें 54 के।
हाँ, यूट्यूब चैनल का नाम। तो अभी उसमें कितने सब्सक्राइबर है सर? 54 के हैं। और अभी सर किस तरह के वीडियो बनाते हो आप उसमें?
मैं उसमें हार्डवेयर की सारी जानकारी जो भी मेरे पास नॉलेज है वो शेयर करता हूँ। लोगों के लिए पसंद भी आता है कि बोलते हैं सर आप बहुत इजी तरीके से बताते हैं। और बताना चाहूँगा कि एक फॉल्ट को एक तरीके से नहीं कर सकते हैं, उसके कई तरीके होते हैं। कुछ लोग ये बोलते हैं कि भाई आप पर नहीं हुआ, वहाँ पर हो गया, तो भाई हर काम हर किसी के पास टाइम है ना है।
और जैसे हमारे लिए एक नाइन पावर पे एक वीडियो बन गया है कि जो हमने नहीं बनाया किसी ने और बनने बना लिया, तो आपने वो फॉल्ट को पकड़ा था, तो आपने कमेंट भी किया था, क्या कमेंट किया था?
हाँ, उसमें कमेंट मैंने भी किया था और लोगों ने भी किया था कि उसमें हुआ क्या करता हुआ था, ट्रेसिंग बताया गया था पहले, और उसमें फॉल्ट यह था कि सीपीयू की जो 1.8 की लाइन है वो फुल शॉर्ट थी, उस कंडीशन से वो फ़ोन कम्प्लीटली डेड था।
जी, डेड था।
अब यहाँ पर उस वीडियो में बताया गया था कि सीपीयू को ड्रिल कीजिए और 1.8 की जो लाइन है उस ट्रैक को मिसिंग कर दीजिए, कट कर दीजिएगा। बट उसमें मेरा एक डाउट था और उसका एक वो मैं बता ही रहा हूँ कि एक प्रॉब्लम एक तरीके से सॉल्व नहीं होती है, जो कि लोगों ने कमेंट भी किया था, मैंने उस पर भी ध्यान दिया, फिर उसके बाद कमेंट भी किया था। तो यहाँ पर बताना चाहूँगा कि मान के चलते हैं कि आप तो टीचर हैं, मैं स्टूडेंट हूँ, तो मेरे लिए नॉलेज थोड़ी है कि वो ट्रैक वहीं पर ही जा रहा होगा। आपको ईजिली तरीका बताना ये था, या फिर आपने वो तरीका बताना ही बताया ही नहीं था कि स्टूडेंट को भी नहीं बताना, उसको हार्ड तरीके से बताया। अगर उस ट्रैक को कट ना करके जो कमेंट आया उसका रिप्लाई बोल रहा हूँ और उसी को मैं यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ कि जो 1.8 का ट्रैक था वो सीपीयू को ड्रिल करके कट किया, बट हमारे लिए तो पता नहीं कि 1.8 का ट्रैक है वो यहीं पर आ रहा है। अब उसका इजी तरीका यह था जो कि कमेंट के थ्रू बताया कि सीपीयू को ओपन कीजिएगा। अब हो सकता है वो ब्लैक पेस्टेड हो या फिर नॉर्मल हो, डेड के कारण नहीं निकाला हो या फिर वो सेट ना बने, ये भी हो सकता है। बट उसका तरीका बहुत ईजी तरीका ये था कि सीपीयू को निकालिए, कमेंट किए तो उसके ऊपर मैं एक इतना बड़ा टेक्नीशियन नहीं हूँ, बट जो मेरे लिए भी अच्छा लगा कि सीपीयू को निकालिए, वन पॉइंट का जो लाइन है, जो बॉल है, सीपीयू को रिवॉल्व कीजिएगा, वन पॉइंट का जो इस ट्रैक पर लाइन आ रहा था उस बॉल को मिस कर दीजिए, यानी कि ओपन कर दीजिएगा, वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, ना सीपीयू ड्रिल करना पड़ेगा। मान के चलते हैं मैं एक नया स्टूडेंट हूँ, मैं ड्रिल नहीं कर पाऊंगा, हो सकता है वो और बंदा भी नहीं कर पाए, हाँ वो सीपीयू रिवॉल्व जरूर कर पाएगा क्योंकि आप उसको सिखा रहे हैं।
अच्छा राकेश जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप ट्रैक को मिस करने की बात कर रहे हैं जो कि पीसीबी के पैड पर है, पर हो सकता है एक सीपीयू शॉर्ट हो।
जी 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 जी। नहीं, सीपीयू ही शॉर्ट था, सीपीयू का बॉल मिसिंग करने के लिए बोल रहा हूँ मैं।
उसके साथ, ताकि सीपीयू का जो बॉल है वो उस पैड को टच ना करे।
हाँ, बोर्ड, हाँ
सिंपल सी बात है, या तो सीपीयू का पैड हटाओ या तो पीसीबी का पैड, कोई में से एक।
हाँ, एक हटा दो,
अब अगर हम, आपने देखा कि ड्रिल किया, अब ड्रिल करने में एक खतरा भी होता है, आप सीपीयू को डैमेज भी कर सकते हो, कस्टमर का डाटा, कस्टमर का डाटा खत्म कर देगा, कस्टमर डाटा खत्म कर देगा, सीपीयू तो चेंज हो जाएगा, वो बहुत बहुत छोटी सी बात है।
बिल्कुल कर सकते हैं, नया नया टेक्नीशियन कर सकता है। हाँ हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
बट अगर हम बात करें, चलो ठीक है, तो ये सारे जो नॉलेजेबल है आपने कहाँ से लिए, आपने कहाँ से लाते हो ये सब नॉलेज?
नॉलेज यही है कि आप लोगों की वीडियो देखते हैं, मैंने सारे जो चैनल हैं मोबाइल से रिलेटेड, वो इंस्टीट्यूट वाले हों या फिर नॉन हमारे तरह ही जो वीडियो डालती हैं उनके चैनल को फॉलो किया है, उनकी सारी ट्रिक है जो थोड़ी बहुत भी मिलती है हम उस पर रिसर्च करते हैं, घर अपनी शॉप पर प्रैक्टिकल करते हैं कि क्या वो ट्रिक सक्सेस है।
जी,
अगर वो सक्सेस होती है तो हम उसी उसी ट्रिक को कॉपी करते हैं, या नहीं करते हैं कि आपने कोई ट्रिक बताया कि उसको हम हिडन करते हैं। हम जो गरीब लोग हैं वो हमारी वीडियो को देखते हैं, उसको हम ओपन करते हैं, उस ट्रिक को बताते हैं कि ये इंस्टीट्यूट से ये हमारे लिए सीखने के लिए मिला है और ये अब यहाँ फ्री भी सीख सकते हैं। जो इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं तो उनके लिए एक बेनिफिट मिल जाता है। और वो मान के चलते कुछ इस तरीके के भी लोग होते हैं कि वो अपनी शॉप ओपन नहीं कर पाते हैं और वो उनका लगन है कि मैं एक मोबाइल रिपेयरिंग शॉप ओपन करूँ या अच्छा टेक्नीशियन करूँ, तो वो YouTube पर वीडियो देखकर हल्का फुल्का 50-50 किसी शॉप पर आ, काम कर सकते हैं। जब आपका बजट हो जाए तो इंस्टीट्यूट जरूर आए अपग्रेड होने के लिए, अपनी शॉप ओपन करने के लिए, उससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। एक तो बेनिफिट ये मिलेगा कि आप सेट डेड बहुत ना के समान कर पाएंगे, आ, ना ही कर पाएंगे। पहली बार तो कुछ ऐसी ट्रिक बताएगी तो मैंने क्लास में थोड़े लिए बैठा था, जो कि मैं किसी इंस्टीट्यूट में नहीं <laughs> मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, बिल्कुल नॉलेजेबल था, क्योंकि मैं किसी इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं किया और यूट्यूब से ही सब कुछ सीखा।
आपको कैसा लगा सच बताओ, कल क्लास में बैठे थे, नॉलेजेबल था?
बट यहाँ पर आया तो कुछ ऐसे भी ट्रिक मेरे लिए मिली थी जो कि मेरे लिए खुद नहीं पता था और यूट्यूब पर भी नहीं है।
नहीं है,
उसकी जो फॉल्ट फाइंडिंग बताई थी, जो रीडिंग बताई थी डीसी पावर सप्लाई में, तो <laughs> वो मेरे लिए बहुत अच्छा लगा, जो कि मेरे लिए भी
बिल्कुल। तो वो कैसा लगा आपको? आगे कभी वीडियो में अगर ये करेंगे तो जिक्र करेंगे हमारा इसका?
<laughs> बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे कि ये ट्रिक हमने AsiaTelecom से सीखी।
बिल्कुल करेंगे।
या अब ये बोल रहे होंगे कि भाई पैसे के लिए, भाई पैसे के लिए नहीं, ये फर्स्ट वीडियो है मेरा इंस्टीट्यूट के लिए पैसे।
भैया पैसे लिए हैं, चलो नहीं पैसे लिए हैं, देखो कहने वाले को रोक नहीं सकते आप, जो है बोलने दो, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
<laughs> जी। हम्म।
राकेश जी पर्सनल बात करता हूँ, आप कहाँ से हैं सर?
मैं यूपी डिस्ट्रिक्ट संभल से हूँ और जो कि बहुत सारे लोगों के लिए मैंने एड्रेस भी बता रखा है और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मेरा सर मोबाइल रिपेयर कर पाएंगे, बट मेरे पास मैं गांव से बिलोंग करता हूं तो यहाँ पर कोरियर सर्विस है वो अच्छी नहीं है, तो इसलिए मैं मना कर देता हूँ।
अच्छा, अच्छी नहीं है, कुरियर गुम जाते होंगे कहीं, यहाँ वहाँ हो जाते होंगे।
कोरियर सर्विस ही नहीं है, मेरे यहाँ से 10 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है, तो इसलिए थोड़ी सी दिक्कत।
अच्छा, सर्विस ही नहीं है, दूर का। और आपके घर में कौन कौन है सर?
अ, मेरे घर में मैं हूँ, अ, मेरा शादी भी हो चुका है, बच्चे भी हैं, मम्मी पापा भी हैं।
क्या नाम है उनके बच्चों के?
अ, एक अ, चैनल भी बना रखा अपने लड़की के नाम से, उस पर मैं अ, जो भी डोंगल बॉक्स है उसकी अपडेट देता, देता हूँ। केरविन टेक, उसका नाम केरविन है, जो कि हमने गूगल पर सर्च मार के कुछ अलग नाम दिया था उसका।
क्या मतलब है उसका?
अ, मतलब कुछ भी नहीं है, हम थोड़ा सा कुछ अलग सोच थी कि उसे हम किसी अलग लेवल पर लेके जाएंगे, बट वो सपना सच होगा या ना होगा वो आगे का जाना है, उसीलिए हमने जो नाम है वो बिल्कुल अलग रखा था।
अच्छा, और मैं जानना चाहता हूँ कि अब आप क्या आने आने वाले समय के प्लान क्या हैं? आप क्या सोच रहे हैं अपने आप को लेके, अपनी शॉप को या अपने YouTube चैनल को, क्या आप करना चाह रहे हैं? और मैं एक बहुत ख़ास सवाल आपसे करना चाहता हूँ और ये बहुत प्राइवेट सवाल होगा, मुझे नहीं लगता है किसी ने किया होगा, पर पहले आप इस सवाल का जवाब दीजिए कि प्लानिंग क्या है आपकी आने वाले समय की?
जी बोलिए। जी। आने वाले प्लानिंग तो यही है कि बारह साल हो गए हमारे लिए इस लाइन में और काफ़ी समय से हम हार्डवेयर का काम करते आ रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी है और जोश भी है। हम फ़ोन को रिटर्न हम ना करें, अगर कस्टमर के पास टाइम है तो उसको हम दो दिन चार दिन के लिए रखें, उसे रिटर्न ना होने दें। हम अपने जोश को अपने अंदर और बाहर भी दिखाना पसंद करते हैं। जैसे कि आ, कोई भी बंदा अभी मार्केट में शॉप खोल लेता है, अब मैं अपनी नामरी अपनी <laughs> नहीं बोलूँगा, कुछ लोग भी बोलते हैं कि नामरी, बट मेरे दुकान पर जो भी बंदे आते हैं वो वापस वही आते हैं, नाम से आते हैं कि राकेश की दुकान यही है कि यही है। तो मैं आप लोगों को एक मोटिवेशन देना चाहूँगा कि इस लाइन में अर्निंग तो है, काफ़ी ज़्यादा अर्निंग है। आप किसी अच्छी खासी कोर्स में पढ़ाई कर रखी है और आपके लिए जॉब नहीं मिल पा रही है तो इस लाइन में आ सकते हैं। और मैं तो अभी रेगुलर काम अभी बारह साल से अपनी शॉप पर करता ही आ रहा हूँ और करता रहूँगा जब तक जोश है, और आप लोगों की भी मोटिव करता रहूँगा।
एक पर्सनल सवाल आपसे करना चाहूँगा, सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि GSM Rakesh आपके YouTube चैनल में कितना कमाते हैं चैनल से। ये इसलिए क्योंकि लोगों जो YouTube पर जाना चाहते हैं, लोग आ, अभी पर्सनल कोई काम नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ YouTube पर काम करना चाहते हैं या YouTube से कमाना चाहते हैं। तो मैं जानना चाहता हूं कि क्या उनके लिए वाकई में YouTube एक आगे जाके एक अच्छा भविष्य बन सकता है। आपको अभी कितना पैसा मिलता है YouTube से?
नहीं, अभी मैं सारा डाउट है वो क्लियर कर दूंगा।
जी।
और मैंने अभी देखा था कि आपके इंस्टीट्यूट में मैंने वीडियो बनाया था तो कुछ लोग मेरे लिए जानते थे और उन लोगों के चैनल भी थे कि वो बोल रहे थे कि हमारी चैनल जो वीडियो है वो आपकी वीडियो आती है सजेशन में, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, सीखने के लिए मिलता है।
हाँ जी। चैनल भी है। हाँ जी।
और यहाँ पर भी आए हैं कुछ, उन्होंने कुछ पूछा भी था।
जी।
तो फ्रेंड बताना चाहूँगा मैं कि YouTube से अर्निंग है वो ठीक ठाक है, बट मान के चलते हैं हाँ अभी आ, मेरी जो अर्निंग है लास्ट चौदह से पंद्रह हज़ार की करीब महीने की आ चुकी है और दस बारह हज़ार मेरी पर मंथ आती रहती है।
कितनी फिर भी एक बताइए ना, लास्ट कितनी आई है? अच्छा, क्या बात है। जी। आती रहती है। जी।
तो यहाँ पर मैं आपको सजेशन यही दूंगा कि आप मान के चलते हैं कस्टमर से किसी फ़ोन के आपने तीन सौ रुपये लिए, दो सौ रुपये लिए, अगर उसी फॉल्ट की वीडियो भी बना लेते हैं तो दो सौ कस्टमर से मिले हैं, उसी को आप अगर नॉलेज है थोड़ा बहुत जो भी है आप शेयर करना चाहते हैं गरीब लोगों के लिए, तो आप यूट्यूब पर एक चैनल बनाई बनाइए, उसको वीडियो को डालिए, कभी ना कभी उस चैनल पर ग्रो होगा, चैनल मोनेटाइज होगा, सौ दो सौ रुपये जो भी पाँच सौ हज़ार कितना भी कम सकता है। मेरा एक वीडियो तीन तीन चार चार छः छः सात सात हज़ार रुपये अर्निंग भी कराए एक एक वीडियो, तो उससे अर्निंग भी कर सकते हैं, डबल कर सकते हैं। तो यही है कि आप अगर आप आ, बोलने आ, अच्छा जोश है बोल सकते हैं यूट्यूब पर, किसी को ज्ञान बता सकते हैं, जानकारी दे सकते हैं, रियलिटी यानी ये फैक्ट कि फॉल्ट कहीं पर है और बता कुछ रहे हो और बोर्ड बदल दिया कि ये कर दिया, ऐसा नहीं होता है। अगर आप इंस्टीट्यूट से गए हैं तो थोड़ा बहुत नॉलेज भी आप शेयर कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो यही है।
चलिए हमने पूरे वीडियो में राकेश सर से बात किया, उनका नॉलेज लिया उनसे और उनकी पर्सनल भी चीज़ें हमने जानी। आ, जाते जाते Rakesh sir thank you very much. और मुझे बताइए अब तक आपको कल से अब तक का AsiaTelecom और Devratn Agrawal के साथ में कैसा रहा एक्सपीरियंस, मुझे बताइए।
काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा, काफ़ी ज़्यादा। अब मैं घर से आया हूँ, छोटे छोटे बच्चे भी हैं, बट यहाँ पर आने के बाद सब कुछ भूल गया। <laughs> एक किस्म से एक ये बोल सकते हैं कि मेरा परिवार मिल गया, बट ये रियलिटी है, यहाँ पर यही नहीं पता चला क्योंकि कुछ दोस्त भी साथ में आए हैं।
अच्छा। हाँ हाँ। आप सुबह आए थे तो आप थोड़े से है ना, मतलब वो थे अपने घर को मिस कर रहे होंगे जब आए थे, काफ़ी दूर दूर लग रहा होगा।
हाँ, वो फर्स्ट टाइम इतना लंबा आया मैं, जब कॉलेज में पढ़ रहा था, बीए फाइनल था, उस टाइम टूर गया था, तो इतना टाइम नहीं लगा था, इतना लंबा सफ़र तय नहीं किया था, इतना आज मेरे लिए तय करना पड़ा, तो थोड़ा सा दिक्कत तो होती है, बट अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है <laughs> यहाँ पर आने के लिए, और सब कुछ अच्छा प्यार मिला है और उसी तरीके से यहाँ पर स्टूडेंट को भी मिला है।
हाँ हाँ।
ये वो ये नहीं, मैंने चुपचाप उसमें भी
आपके चैनल पे, आपके चैनल पे भी वीडियो आने वाली है एक AsiaTelecom की।
बिल, बिल्कुल आएगी।
वही इंस्टीट्यूट में होगा जहाँ पे बच्चे थ्योरी के साथ में प्रैक्टिकल भी कर रहे होंगे, और जब बच्चा प्रैक्टिकल करेगा तो ऑब्वियस है कि वो कोई से भी हैंडसेट में है, क्योंकि हैंडसेट यहाँ पे मॉडल वाइज नहीं सीपीयू वाइज होते हैं, सो हर सीपीयू के साथ वो उस मॉडल का सीपीयू देखेगा और फिर उसके साथ उसको फॉल्ट को फाइंड करेगा।
हाँ हाँ।
Thank you very much sir आपका यहाँ आने का। और राकेश सर जी के अलावा भी बहुत सारे यहाँ पर आपको आ, कुछ इंटरव्यूज़ देखने को मिलेंगे जिसमें बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं और देश के नामी गिरामी जो मोबाइल रिपेयरिंग फील्ड से जुड़े हुए लोग हैं। So thank you very much and keep working sir, और कीप हार्ड वर्किंग, मैं ये कहना चाहूँगा। और आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, आने वाला समय आपका है। Thank you.